हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने YouTube channel more creative पर स्वागत है। आइए जानें मध्य प्रदेश अतिथि शिक्षक नियमितीकरण प्रक्रिया। मध्य प्रदेश के अतिथि शिक्षकों ने अभी तक जो खुद का इतना हाल देखा है वो बहुत ही गमनीय है, लेकिन सरकार चेंज होते ही उनको इतनी खुशी मिलने वाली है कि आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते। जब आदमी किसी चीज़ का इंतज़ार करता है लंबे अरसों तक और वो खुशी मिलने वाली होती है तो उसका आप बखान नहीं कर सकते। तो वही मध्य प्रदेश के सारे अतिथि शिक्षकों के साथ होने वाला है। और मैं आपको पूरे मध्य प्रदेश में अतिथि शिक्षकों की क्या स्थिति है, कहाँ पे किस स्कूल में कितने अतिथि शिक्षक कार्यरत हैं और कितने अतिथि शिक्षक वेबसाइट पे पंजीकृत हैं, कितनों को हटाया गया है, टोटल कितनों को अभी तक पेमेंट मिल चुका है और कितने अतिथि शिक्षक अभी तक पेमेंट से वंचित है, इन सभी चीज़ों का अपडेट मैं आपको आज दूंगा। तो शुरू करते हैं आज आपके काम की खबर। मध्य प्रदेश अतिथि शिक्षक नियमितीकरण प्रक्रिया शुरू, जाने पूरे मध्य प्रदेश में अतिथि शिक्षकों का ब्यौरा। यदि आपको अपडेट अच्छा लगे तो कृपया वीडियो को लाइक ज़रूर करें और यदि आप चैनल पे नए हैं तो यूट्यूब चैनल more creative को रेड बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लें तथा अगले वीडियो के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि अगले आपके काम की खबर का अपडेट आपको शीघ्रता से मिले। आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर कर दें ताकि सभी को जानकारी का लाभ मिल सके। तो चलिए देखते हैं। अतिथि शिक्षक कांग्रेस मध्य प्रदेश इकाई के स्टेट कोऑर्डिनेटर आशीष जैन ने कहा कि प्रदेश में एक लाख बीस हज़ार अतिथि शिक्षकों को गुरुजी की तर्ज पर नियमित किए जाने की प्रक्रिया की जाएगी। ये तो डेफिनेट है होगा, क्योंकि कांग्रेस सरकार अतिथि शिक्षकों और किसानों के बेस पे ही इस बार चुनाव जीती है। कांग्रेसों के कर्ज माफ़ी और अतिथि शिक्षकों का नियमितीकरण। अगर वो प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं भी करें तो अतिथि शिक्षकों को इतनी उम्मीद है कि उनका नियमितीकरण होगा ही। फिर भी वो इस प्रकार से प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अतिथि शिक्षकों को एक जानकारी देना चाहते हैं कि आप दुखी न हो, आपके लिए नियमितीकरण होना ज़रूरी है।
आशीष जैन ने कहा कि अतिथि शिक्षकों के सहयोग से मध्यप्रदेश में कांग्रेस सरकार बनी है, इसलिए सभी अतिथि शिक्षकों को गुरुजी की तर्ज पर नियमित किए जाने की प्रक्रिया तीन माह के अंदर की जाएगी। इसका मतलब होता है उन्होंने टाइम दे दिया है, उनके वचन पत्र में भी शामिल है अतिथि शिक्षकों के नियमितीकरण की प्रक्रिया। तीन महीने का उन्होंने टाइम दिया है। इसका मतलब हुआ कि अभी चल रहा है दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च। मार्च तक अतिथि शिक्षकों की नियमितीकरण की प्रक्रिया कंप्लीट हो जाएंगी और अप्रैल 2019 में जो नया सत्र चालू होगा स्कूलों का, उसमें अतिथि शिक्षकों के रूप में सभी स्कूलों को एक गुरुजी मिल जाएंगे। तो बहुत अच्छी बात होगी, आपको अपडेट देखकर खुशी होगी कि अभी तक इंतज़ार किया है, अब कम से कम तीन महीना और वेट करें। ठीक है, अंदर ही अंदर कार्रवाई शुरू हो चुकी है। आपने देखा होगा काफ़ी जगह काफ़ी अपडेट तो आपको नहीं मिलते, लेकिन मैं आपको इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट अपडेट देता हूं, क्योंकि मुझे मालूम है कि आप चैनल से इतने लंबे समय से जुड़े हैं, इसलिए मेरा काम है आपको इन अपडेटों से अवगत कराना। अब मैं आपको पूरे मध्यप्रदेश में अतिथि शिक्षकों की स्थिति बताऊंगा कि कहां पे कितने अतिथि शिक्षक हैं। आप जानकर थोड़ा आपको अचंभा होगा, लेकिन देखते हैं। पूरे मध्यप्रदेश में अतिथि शिक्षक जो आवेदक पंजीकृत हैं वो हैं इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख, तीन लाख छः हज़ार चार सौ सोलह। ठीक है, ये टोटल पंजीकृत है, वेबसाइट पे पंजीकृत है। Website W W W dot G F M S अतिथि शिक्षक प्रबंधन प्रणाली पर। ठीक है, और सत्यापित आवेदक मतलब जो कंप्लीट हैं, जिनका सत्यापन हो चुका है, वो टोटल आवेदक हैं इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख, मतलब दो लाख छः हज़ार सात सौ दस। क्लियर। अब स्कूल जहां अतिथि शिक्षक कार्यरत है, वे स्कूल जहां पे अतिथि शिक्षक कार्यरत है उनकी संख्या कितनी है? इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार, बत्तीस हज़ार तीन सौ छियासी। ठीक है, उसके बाद में प्राइमरी स्कूल जहां अतिथि शिक्षक कार्यरत है वो कितने हैं? इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार, तेरह हज़ार चार सौ सत्रह जहाँ पे प्राइमरी स्कूलों में अतिथि शिक्षक कार्यरत हैं। फिर मिडिल स्कूल जहां अतिथि शिक्षक कार्यरत हैं, मिडिल स्कूल में कितने अतिथि शिक्षक कार्य कर रहे हैं? इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार, दस हज़ार आठ सौ पंचानवे अतिथि शिक्षक मिडिल स्कूल में कार्य कर रहे हैं। फिर high school and higher secondary school में कितने अतिथि शिक्षक कार्यरत हैं? वो हैं आठ हज़ार चौहत्तर। ठीक है, ये तो हमारे स्कूलों का हो गया। अब हम देखते हैं वर्ग वाइज अतिथि शिक्षक वर्ग एक में कितने कार्यरत हैं? चौदह हज़ार तीन सौ इकसठ। ठीक है, फिर वर्ग दो में कितने अतिथि शिक्षक अभी कार्य कर रहे हैं? बत्तीस हज़ार आठ सौ निन्यानवे। फिर वर्ग तीन में कितने अतिथि शिक्षक हैं? उन्नीस हज़ार छः सौ उनचालीस। और कुल कार्यरत अतिथि शिक्षक कितने हैं? इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार छियासठ हज़ार आठ सौ निन्यानवे। आप वर्ग एक, वर्ग दो, वर्ग तीन को टोटल करोगे तो कुल कार्यरत अतिथि शिक्षक की संख्या आपको मालूम पड़ जाएगी, मतलब छियासठ हज़ार आठ सौ निन्यानवे इतने कार्यरत अतिथि शिक्षक हैं। ठीक है, अब हम देखते हैं कुल अतिथि शिक्षकों का मानदेय जो अभी तक भुगतान किया गया है वो है उन्नीस हज़ार चार सौ सत्तावन अतिथि शिक्षकों को पेमेंट दे दिया गया है। फिर जिनका मानदेय अभी तक लंबित है वो वे अतिथि शिक्षकों की संख्या कितनी है? सैंतालीस हज़ार चार सौ बयालीस। ठीक है, अभी तक इनको पेमेंट नहीं दिया गया है। और कुल रिक्त पद कितने हैं पूरे मध्यप्रदेश में अतिथि शिक्षकों के? एक लाख साठ हज़ार उन्नीस। ठीक है, इतने रिक्त पद हैं। और कुल अतिथि शिक्षक जिनकी नई ज्वाइनिंग रिपोर्ट की गई है, मतलब जिनको ज्वाइनिंग के लिए रिपोर्ट किया गया है, वो है बीस हज़ार एक सौ बत्तीस। ठीक है, मतलब कुल रिक्त पद एक लाख साठ हज़ार उन्नीस है ना, सॉरी एक लाख छः हज़ार उन्नीस है ना। और टोटल पद कितने थे? टोटल पंजीकृत अतिथि शिक्षक हैं पूरे मध्यप्रदेश में तीन लाख के समथिंग है, है ना। अब हम देखते हैं कुल अतिथि शिक्षक जिन्हें कार्यमुक्त किया गया है, जिनको कार्य से हटा दिया गया है, वो है पाँच हज़ार पाँच सौ तिरसठ। क्लियर। इस प्रकार से वर्ग एक, दो, तीन स्कूलों में जितने अतिथि शिक्षक कार्यरत हैं उन सब की जानकारी आपके पास होनी चाहिए और आप इस जानकारी से अपडेट रहें, क्योंकि जिस फील्ड में हम कार्य करते हैं उसकी संपूर्ण जानकारी होना बहुत ज़रूरी होता है। इसलिए मैंने ये जानकारी आपको दी है। यदि जानकारी या अपडेट अच्छा लगा हो तो कृपया वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यूट्यूब चैनल more creative को रेड बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लें तथा अगले अपडेट के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको शीघ्रता से मिले। मिलते हैं सर अगले आपके काम की खबर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। आपका दिन शुभ हो।